Hello friends and welcome back to Chikki's Biology, another video tutorial. In this video tutorial, I am going to discuss all about BSC Medical Biotechnology course. आज हम लोग बात करेंगे BSC Medical Biotechnology course के बारे में और ये course हमारा कितने एर का course होता है और इस course को करने के लिए क्या eligibility है और इस course को करने के बाद आप लोगों की कहां कहां पे जोब लग सकती है या आप लोगों को कहां कहां पे जोब मिल सकती है या इस course को करने के बाद क्या आप लोगों के लिए best career options है और कौन-कौन से institution, कौन-कौन से colleges, कौन-कौन से universities इंडिया के अंदर इस course को करने के लिए बहुत अच्छे है इन सभी points पे हम अपनी इस video में आज discuss करेंगे तो friends आप लोग मेरे साथ में बने रही है starting से लेके end तक इस video में और friends आप लोग इस video को बिल्कुल भी skip मत करें इस video का आप लोग starting से लेके end तक देखें और अगर अभी तक आप लोगों ने channel को subscribe नहीं किया तो friends start करते हैं जो哈mara ब्येश सी Medical स하는 ठ्यूर्णोय है और French साथ जो लेवर्ण है वह WordPress जानते हैं नेक्स्टेंट है जो इस कोर्स का type है वह डिगरी यह एक की प्रोग्राम है friends next हम लोग बात करते हैं eligibility eligibility क्या है आप लोग अगर 12th class in science stream में किया है so you are eligible for B.S.C. medical by technology course तो friends next हम लोग बात करते हैं subjects of study आप लोग अगर join करते हैं B.S.C. medical by technology course को so friends आप लोग कौन कौन से महाँ पे then subjects रीड करते हैं यह हम अपने इस point में discuss करते हैं subjects generally आप लोग जो है सब्जेक्ट रीड करते हैं आप लोग जो है जेनेटिक इंजिनिरिंग सब्जेक्ट को महाँ पर रीड करते हैं आप लोग प्लांट बाय टेकनोलोजी सब्जेक्ट को महाँ पर रीड करते हैं आप लोग एनिमल बाय टेकनोलोजी सब्जेक्ट को करते हैं अपने सी कोर्णcin में अप्लोग माई क्रोडी सफ्चेक्ट वहाँ पर डीन चाये अपने इस कोर्ण में तू यह सब जो सब्चैक्ट्स है टोट्ल मिला कर बहने हैं प्ले डीख जिनको आप लोग अपने थीज我们 में वहाँ पे read करते हैं आप लोग learn करते हैं तो यह हो गई subjects की बात और subjects के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए जब आप लोग किसी course की detail को वहाँ पे जानने जा रहे हैं आप लोग जानना चाहते हैं तो आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि उस एक particular course में कौन-कौन से सब्जेक्ट महां पे हैं कुणि आप लोगों कोपने 3 years वहां जो हैं उस एक particular course में आपूँ आप लोग करेंगे است-पैंड करेंगे तो आप लोगों को उसके बारे में in detail में पता होना चाहिए क्योंकि 3 year जो होता है वो एक बहुती लंबा एक time होता है और friends जो आप लोग graduation course करते हैं उस course पे आप लोगों का पूरा जो wool जो entire आप लोगों का future होता है वो उस पे depend करता है यानि एक तरह से आप लोगों का base होता है तो इस course में आप लोगों को अगर जाना है या आप लोगों जा रहे हैं तो उसके बारे में आप लोगों को detail में वहाँ पे जानकारी होना या आप लोगों को awareness होना वहाँ पे जरूरी है आप लोग aware उससे वहाँ पे रहें नेक्स्ट बात करते हैं colleges के बारे में, colleges कौन कौन से हैं, MIT Institute of Biotechnology जो नोइडा में है, ये एक private institution है, ये आप लोगों को B.H.C. Medical Biotechnology course जो है वो provide कराता है, नेक्स्ट उतराखंड Government College नेनिदाल, ये एक government institution है, यहां से आप लोग अपना ये course कर सकते हैं, तो ये two जो हैं इंडिया क reputed institutions हैं, आप लोग जहां से अपना ये course कर सकते हैं, एक इन में government है, एक इन में private institution यहां पर है, जो मनें आप लोगों के साथ में discuss किया, और friends, इस course को करने के लिए इंडिया के अंदर बहुत कम institutions हैं, जो आप लोगों को ये course offer करते हैं, या आप लोगों को ये course available कराते हैं, next हम लोग बात करते हैं, employment areas के बारे में, यानि आप लोगों के लिए कौन कोंसे employment areas हो सकते हैं, जहां पर आप लोग as a employee work कर सकते हैं, तो friends, फर्स्ट बात करते हैं private sector के point of view से, यानि private sector में आप लोग इस course को करने के बाद आप लोग कहाँ पर जा सकते हैं, employment areas जो हमारे हैं, प्राइवेट्स एक्टर के पॉइट वीः से से यहाँ वेडिसकस करते हैं थो फ्रेंड्स 1 हमारा यहाँ पे हैफे इन बात करो हूं एक इसके बावल्य के बात करें गे तो फ्रेंडमेड सेक्टर में हेल्थ सेक्टर में आप लोग जा सकते हैं आप medical instrument जो companies होती है जो medical के instrument manufacture करती हैं वहाँ पर आप लोग जा सकते हैं आप लोग research companies में जा सकते हैं या R&D section में जा सकते हैं आप लोग research companies के research industries के आप लोग जो labs होती हैं government और private जो labs हैं वहाँ पर आप लोग जा सकते हैं आप लोग Chemical Manufacturing Companies में आप लोग जा सकते हैं, आप लोग Food Companies में आप लोग जा सकते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Public Sector की, ठीक है, तो Friends Public Sector में Agriculture and Fisheries में आप लोग जा सकते हैं, आप लोग Blood Services में आप लोग जा सकते हैं, आप लोग Cancer Research Institute में जा सकते हैं, वहाँ पे आप लो लोग इन्वार्मेंटल पॉलुशन कंट्रोल बॉर्ड में आप लोग जा सकते हैं आप लोग फॉरेंचिक साइंस डिपार्टमेंट में जोब कर सकते हैं इस को करने के बाद आप लोग पब्लिक हैल्थ लेब्स में आप लोग जा सकते हैं नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ब क्ली साइंट सकते हैं आप लोग केमिस्ट बन सकते हैं आप लोग के लिएंटोर को बन सकते nutrient upgrades WILD यह पर सकते हैं आप लोग picture बन सकते हैं आप लोग रिस ? बन सकते हैं आप लोग Washington Ст. scientist बन सकते हैं आप लोगIST Bается You help यह वीडियो आप लोगों के लिए आप लोगों के ब्रैट future लेकर एक major or crucial रोल पले करेंगी इश वीडियो से एगर आप लोगों கोशन से कुष्टं से आप लोगों के नीचे कमेंट बोक्स में ज्रूर oggi करें और फ्रेंड आप लोग अपने suggestions आप लोगों की जो advice हैं उनको वीडियो के नीचे comment box में टाइप करें या friends आप लोग मेरे साथ में connect हो सकते हैं चिकीस बाइलोजी के Facebook page के साथ चिकीस बाइलोजी के Instagram account के साथ जिसकी link मैं आप लोगों को अपनी सभी वीडियो प्रोवाइड कराता रहूं तो आप लोग चैनल को subscribe करना ने भूले और चिकीस बाइलोजी के Instagram account पे चिकीस बाइलोजी के Facebook page बे भी आप लोग मुझसे जो आप लोगों के questions हैं या जो आप लोगों की queries हैं वह आप लोग वहाँ पर मेरे साथ में share कर सकते हैं discuss कर सकते हैं so thank you friends thank you for watching